हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 3.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। अगर अभी तक आपने चैप्टर नंबर 3 की इंट्रोडक्शन दोनों वीडियो नहीं देखी है तो एक बार वो देखिए अच्छे से, देन आप क्वेश्चंस कीजिए, आपको बहुत अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट तो बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन है, जैसा कि हमारा क्वेश्चन नंबर ये जो फर्स्ट दे रखा है, ऐसे ही सिमिलर क्वेश्चन हमारे क्लास टेंथ के अंदर भी थे, तो आपने बहुत सारे किए होंगे। चलिए देखते हैं सेम स्टेप्स को फॉलो करते हुए इसको भी करना है। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे क्या गिवन है। एक लेफ्ट हैंड साइड गिवन है और इक्वल टू का साइन और एक राइट हैंड साइड गिवन है। इसका मतलब हमने लेफ्ट हैंड साइड को और राइट हैंड साइड को इक्वल प्रूव करना है। अब यहाँ पे देखो कुछ है pi by six, pi by three, pi by four करके हमारा Trigonometric Functions के एंगल गिवन है, तो हमें इनकी वैल्यूज याद होनी चाहिए। आपको पता भी होगा टेबल किस तरीके से फॉर्म होती है, अदरवाइज आपको पता होनी चाहिए कि साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू क्या होती है, कोस पाई बाई थ्री की क्या, टेन पाई बाई फोर की, तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं sine pi by six, sine pi by six की वैल्यू होती है वन बाई टू, उसका स्क्वायर बोल रखा है, तो यहां पे करेंगे हम वन बाई टू का square plus cos pi by three की वैल्यू क्या होती है हमारी, कोस पाई बाई थ्री भी वन बाई टू होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाई टू का, इसका भी स्क्वायर बोल रखा है, माइनस में टेन पाई बाई फोर क्या होता है वन, वन का स्क्वायर, सभी का स्क्वायर दे रखा था तो सभी का हमने स्क्वायर कर लिया। ये है हमारी लेफ्ट हैंड साइड। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारा क्या आ गया, वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर प्लस में वन बाई टू का स्क्वायर किया वन बाई फोर माइनस में वन अपॉन में वन मान लेंगे। एलसीएम लेते हैं कितना आएगा यहाँ पे फोर, फोर से फोर कैंसिल आउट वन, फोर से फोर कैंसिल आउट यहाँ पे आ गया हमारा फिर वन, माइनस में फोर वन जा फोर, तो यहाँ पे आ गया फोर, तो यहाँ पे कितना बच गया हमारे पास देखते हैं, माइनस का फोर और प्लस का टू, माइनस के फोर में से टू गया तो माइनस का two by four, two one जा टू, टू टू जा फोर, तो क्या आ गया हमारा यहाँ पे माइनस का वन बाई टू। और राइट हैंड साइड भी क्या है माइनस का वन बाई टू, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, left hand side is equal to किसके आगे हमारी राइट हैंड साइड के, हैंस प्रूव्ड। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, क्लास टेंथ में इस तरीके के क्वेश्चन आपने किए हैं तो इजीली आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड, थोड़ा सा एडवांस। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या गिवन है हमें, two sine square pi by six plus cosecant square seven pi by six into cos square pi by three equal to three by two prove करना है। अब यहां पे देखो कोस पाई बाई थ्री की वैल्यू भी आपको पता है, साइन पाई बाई सिक्स की भी पता है, कोसिकेंट सेवन पाई बाई सिक्स की वैल्यू हमें नहीं पता, तो इसका क्या किया जाए, इसका सॉल्यूशन हमें देखना पड़ेगा। बस यही चीज आपको सीखनी है थोड़ी सी, वो इंट्रोडक्शन में बहुत अच्छे से बताइए, इसलिए मैं इंट्रोडक्शन के लिए बोल रहा हूँ। अदरवाइज यहाँ पे भी देखते हैं हम क्या करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं लेफ्ट हैंड साइड की।
तो यहाँ पे क्या है, two into sine pi by six. Sine pi by six क्या होता है, अभी पिछले क्वेश्चन में भी यूज हुआ था, वन बाई टू, इसका स्क्वायर गिवन है तो स्क्वायर कर देंगे, प्लस में cosecant square seven pi by six है तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं, cosecant square seven pi by six, इसको ब्रेक करके लिखना पड़ेगा किस फॉर्म में, pi plus pi by six. ये चीज आपको ब्रेक करनी सीखनी है। सेवन पाई बाई सिक्स है, सिक्स से डिवाइड किया, सिक्स वन जा सिक्स, एक रिमाइंडर बचता है, तो यहाँ पे प्लस होगा, पाई प्लस लास्ट में क्या है पाई बाई सिक्स, तो pi plus pi by six लिख दिया। इनटू में क्या हो जाएगा हमारा cos square pi by three, इसकी वैल्यू नेक्स्ट स्टेप में रख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखो क्या आ गया, two into one by two का स्क्वायर करेंगे वन बाई फोर प्लस। अब देखो ध्यान से, हमारे पास क्वाड्रेंट होते हैं, यहाँ पे क्या होता है हमारा जीरो डिग्री, या फिर यहाँ पे पाई की फॉर्म में जीरो डिग्री हो गया, यहाँ पे होता है हमारा पाई बाई टू, ये होता है हमारा पाई, ये होता है थ्री पाई बाई टू, और यहाँ पे वापस आता है हमारा टू पाई। ये चीज़ आपको पता है। फिर होता है आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, ये चीज़ भी आपको क्लियर है। यहाँ पे ऑल पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पे साइन और कोसिकेंट पॉजिटिव होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कोट, फोर्थ में कोस और सीकेंट। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड और ये फोर्थ क्वाड्रेंट। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे क्या गिवन है, cosecant pi plus pi by six, pi में कुछ ऐड हुआ है तो पाई यहाँ पे है, इसमें कुछ ऐड करेंगे तो कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा, थर्ड में। थर्ड में कोसिकेंट क्या होता है, नेगेटिव, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस, और इस वाली लाइन के प्लस माइनस कुछ भी होगा, पाई प्लस माइनस कुछ भी हो, टू पाई प्लस माइनस कुछ भी हो, तो हमारा जो ये Trigonometric Functions है वो चेंज नहीं होता है। ओनली एक्स इस पे, वाई वाली एक्सिस पे चेंज होता है, एक्स एक्सिस पे चेंज नहीं होता। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। मतलब यहाँ पे pi by two plus something होता तो कोसिकेंट हमारा चेंज हो जाता सीकेंट के अंदर। तो अभी यहाँ पे पाई प्लस समथिंग है या पाई माइनस समथिंग होता तो कोसिकेंट रहेगा हमारा एज इट इज. तो आ गया कोसिकेंट, और जो भी ये एंगल है पाई बाय सिक्स ये लिख देंगे, और स्क्वायर था तो यहाँ पे square into cos square pi by three. Clear है, आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो आगे अभी क्वेश्चन करेंगे वहां से भी क्लियर हो जाएगा। इंट्रोडक्शन जरूर देख के आइए, तब आपको अच्छे से समझ में आएंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, यहाँ पे आ गया वन बाई टू। साइन किसका है, माइनस का, तो यहाँ पे बाहर रहेगा हमारा प्लस का साइन, अंदर देखते हैं minus cosecant pi by six की वैल्यू क्या होती है, टू होती है। साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू वन बाई टू, तो कोसिकेंट पाई बाई सिक्स की वैल्यू उसका रेसिप्रोकल कर दो, तो माइनस टू का स्क्वायर। इस माइनस को यहां मत ले आना, गलत हो जाएगा, अंदर ही रखना, minus cosecant pi by six का स्क्वायर है तो माइनस टू का square into cos pi by three की वैल्यू क्या होती है हमारी, one by two, one by two का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाई टू का स्क्वायर।
तो वन बाई टू प्लस में टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, four into one by four, तो फोर से फोर कैंसिल, तो क्या बच गया यहाँ पे one by two plus one, upon में वन मानेंगे, एलसीएम लिया तो कितना आ गया टू, तो टू से two cancel, one plus two is equal to क्या आ गया थ्री बाई टू। यही चीज़ तो हमने प्रूव करनी थी, तो क्या आ गया हमारा left hand side equal to right hand side. अब भाई इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, बस अगर किसी बच्चे को ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है ना तो एक बार इंट्रोडक्शन देख के समझिए, बस यही चीज़ है मेन, कैसे हमने इसको चेंज करना है। बाकी तो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल आपको पता होनी चाहिए, आप इजीली कर दोगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर गिवन है cot square pi by six plus cosecant five pi by six plus three tan square pi by six equal to six prove करना है। अब कोट पाई बाई सिक्स की भी वैल्यू आपको पता है, टेन पाई बाई सिक्स की भी पता है, ठीक है, क्योंकि जो टेन पाई बाई सिक्स की होती है उसका reciprocal cot pi by six की होगी। बट यहाँ पे cosecant five by five pi by six है, इसकी वैल्यू हमें नहीं पता, इसको ब्रेक करना पड़ेगा, तो देखेंगे कैसे करेंगे। यहाँ पे देखो cot square pi by six, तो कोट पाई बाई सिक्स की वैल्यू क्या होगी, टेन पाई बाई सिक्स की जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई रूट थ्री, तो कोट पाई बाई सिक्स की क्या हो जाएगी, इसका उल्टा, वन बाई रूट थ्री की वैल्यू क्या होगी, रेसिप्रोकल रूट थ्री, तो यहाँ पे लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर प्लस में, इसको बाद में देखेंगे, अभी मैं समझाऊंगा यहाँ पे ब्रेक भी कैसे किया जाता है, प्लस में three into tan square pi by six है, टेन पाई बाई सिक्स की वैल्यू वन बाई थ्री होती है, वन बाई रूट थ्री इसका स्क्वायर। ये है हमारी लेफ्ट हैंड साइड। अब देखो ध्यान से, ये आ गया हमारा cosecant five pi by six को कैसे लिखा जाए, सिक्स से डिवाइड करो, कंप्लीट डिवाइड नहीं हो रहा क्योंकि फाइव छोटा है तो माइनस करना पड़ेगा हमें, तो क्या करेंगे pi minus pi by six है तो pi minus pi by six, इस तरीके से ब्रेक कर लो। अब देखो सिक्स पाई की multiply six pi minus pi करेंगे तो फाइव पाई बाई सिक्स हो गया ब्रेक। अगर यहां पे सिक्स से बड़ा होता न्यूमरेटर तो पाई प्लस समथिंग होता, ठीक है। अब यहां पे देखते हैं हम रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा three, cosecant pi minus pi by six, ये क्वाड्रेंट होता है, ये पाई होता है, पाई में से कुछ सब्ट्रैक्ट करेंगे कौन सा क्वाड्रेंट आ गया सेकंड, सेकंड में साइन और साइन का उल्टा क्या होता है कोसिकेंट, पॉजिटिव होते हैं, तो यहां पे साइन रहेगा हमारा पॉजिटिव और कोसिकेंट का कोसिकेंट रहेगा, और एंगल क्या है पाई बाई सिक्स, तो पाई बाई सिक्स प्लस में three into one by root three का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन बाई थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल।
यहाँ पे क्या आ गया three plus cosecant pi by six की वैल्यू क्या होती है, टू होती है, क्योंकि साइन पाई बाई सिक्स जो होता है वो होता है हमारा वन बाई टू। तो कोसिकेंट पाई बाई सिक्स कितना हो जाएगा, यहाँ पे इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, कितना हो गया टू, तो यहाँ पे आ गया टू प्लस में थ्री से थ्री कैंसिल, यहाँ पे आ गया वन, थ्री और टू फाइव और वन सिक्स, तो सिक्स आ गया हमारा लेफ्ट हैंड साइड पे, इक्वल टू किसके है सिक्स के, तो लिख देंगे left hand side equal to किसके आ गई राइट हैंड साइड के। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को बहुत सारा सपोर्ट करके दिखाइए, यही आपसे रिक्वेस्ट है। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें गिवन है two sine square three pi by four plus two cos square five pi by four plus two secant square pi by three. अब इन वैल्यू की तो हम इजीली फाइंड आउट कर लेंगे इन Trigonometric Functions की वैल्यू उल्टा पुल्टा करके सीकेंट वगैरह को, बट यहाँ पे देखो sine square three pi by four की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो क्या किया जाए। देखो two into sine square three, देखो न्यूमरेटर छोटा है तो माइनस करना पड़ेगा, क्या करेंगे pi minus pi by four. देखो यहाँ पे पाई बाई फोर है तो pi minus pi by four कर लो। अब इसको चेक भी कर लो एक बार, फोर की पाई से मल्टीप्लाई फोर पाई, फोर पाई में से पाई गया तो three pi by four, clear है, ठीक है हमारा। प्लस में two into cos pi by four, cos pi by four की वैल्यू क्या होती है वन बाई रूट टू, तो यहाँ पे one by root two square दे रखा है तो इसका स्क्वायर कर लेंगे, plus two into secant pi by three. अब सीकेंट पाई बाई थ्री की तो आपको याद नहीं होगी, कोस पाई बाई थ्री की वैल्यू देख लो क्या होती है, कोस पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो सीकेंट की क्या हो जाएगी उसका उल्टा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू इंटू टू का स्क्वायर। ये है हमारी लेफ्ट हैंड साइड, क्लियर है। देखो यहाँ पे क्या किया मैंने, कोस पाई बाई थ्री की जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई टू, तो सीकेंट पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, सीकेंट कोस का उल्टा होता है, इसका रेसिप्रोकल कर दो तो टू होगी, तो टू का स्क्वायर, एक टू बाहर था वो हमने एज इट इज रख लिया। अब यहां पे देखते हैं क्या आता है, two into sine pi minus pi by four, ये पाई होता है, पाई में से कुछ भी सब्ट्रैक्ट होगा तो सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड में साइन क्या होता है पॉजिटिव, तो यहां रहेगा पॉजिटिव साइन, तो यहां पे आ गया हमारे पास साइन पाई बाय फोर का स्क्वायर, इस तरीके से लिख लो, प्लस में टू इंटू टू से रूट कैंसिल, ये क्या आ गया अपॉन में वन बाई टू, प्लस में टू इंटू टू का स्क्वायर क्या हो गया फोर।
नेक्स्ट स्टेप चलते हैं, two into sine pi by four की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, तो वन बाई रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो क्या बन जाएगा वन बाई टू। देखो साइन पाई बाई फोर होता है वन बाई रूट टू, इसका स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो वन बाई टू प्लस में टू से टू कैंसिल वन आ गया, फोर टू जा एट, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ पे आ गया one plus one plus eight, eight और वन नाइन और वन टेन, तो टेन इक्वल टू किसके आ गया टेन के, तो left hand side is equal to किसके आ गया यहाँ पे राइट हैंड साइड के। आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट अगर आपको लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में भी मैं आपका सपोर्ट करने वाला हूं, तो आप भी थोड़ा सा चैनल के लिए जरूर सपोर्ट कीजिए, बहुत सारा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में। Thank you students for watching this video, thanks.